हम सोचते हैं कि हमने sunlight तो ले ली, इसके बाद भी बहुत सारे लोग लोग जो है एक देखेंगे कि उनकी जो है रिपोर्ट्स में फिर भी जो है विटामिन डी का लेवल जो है इम्प्रूव नहीं हुआ। तो sunlight के साथ साथ जो है एक और भी इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हमें फूड हम क्या ले रहे हैं वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अब sunlight से जो विटामिन डी तो फॉर्म हो गया, अब विटामिन डी क्या करता है कि हमारी हड्डियों को मजबूत करता है, हमारे मेंटल स्ट्रेस को दूर करता है, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, हमारा मूड सही रखता है, एनजाइटी की प्रॉब्लम होती है वो भी ठीक हो जाती है sunlight लेने से, विटामिन डी की प्रॉपर फॉर्मेशन से। विटामिन डी जो है हमारी पूरी बॉडी में हॉर्मोन्स को जो है बहुत सारे फैक्टर्स को कंट्रोल करता है और हमारे बॉडी को स्टेबलाइज रखता है। तो जब विटामिन डी की फॉर्मेशन होती है तो उसके साथ साथ बहुत सारी बहुत सारे जो है अलग अलग मिनरल्स और विटामिन्स भी जुड़े हुए हैं, जैसे कि calcium एक बहुत अच्छा मिनरल है जो हमारी बोन्स को चाहिए, लेकिन अगर विटामिन डी पूरा नहीं है तो calcium भी एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा। इसके साथ साथ मैग्नीशियम भी बहुत ज़रूरी है हमारी बॉडी में। और भी बहुत सारे विटामिन है, विटामिन ए हो गया, विटामिन के हो गया। अब ये जो विटामिन जो है अगर हमारी बॉडी को नहीं मिलेंगे तो हमारी बॉडी में जो सन से विटामिन डी हमें मिला है या हम supplement भी ले लेते हैं विटामिन डी का, तो भी हमारी बॉडी में विटामिन डी काम ही नहीं कर पाएगा। अब इसलिए प्रॉपर nutrition हमारी बॉडी में होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि हमारी बॉडी में मैग्नीशियम की कमी है। अब मैग्नीशियम इसलिए ज़रूरी है क्योंकि विटामिन डी को फॉर्म करने के लिए एक एंजाइम की ज़रूरत होती है। अब उस एंजाइम में मैग्नीशियम मिनरल की ज़रूरत होती है। मैग्नीशियम नहीं है तो विटामिन डी जो है वो अपनी फाइनल स्टेज पे जा ही नहीं पाएगा। इसलिए मान लीजिए आपने जो है विटामिन डी ले लिया, सफिशेंट ले लिया, लेकिन मैग्नीशियम की कमी है, यानी कि आपने सफिशेंट जो है फूड नहीं लिया या आपने पूरा प्रॉपर nutrition नहीं लिया, तो आपकी जो है मसल्स में क्रैम्प्स आने लगेंगे या रेस्टलेसनेस हो जाएगा, थकावट फील होएगी स्टिल, क्योंकि मैग्नीशियम ही सफिशेंट नहीं है तो विटामिन डी जो है प्रॉपर जगह पे नहीं जा पाएगा। और दूसरी तरफ जो है calcium भी उसी तरह ज़रूरी है। और भी इसके साथ साथ बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि विटामिन ए हो गया, विटामिन ए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थोड़ी अमाउंट में थोड़ी अमाउंट में हमारी बॉडी में विटामिन ए भी चाहिए, क्योंकि उसके बगैर भी जो है हमारी बॉडी में विटामिन डी काम नहीं कर पाएगा। और इसके साथ साथ जिंक हो गया, बोरॉन हो गया, ये सारे छोटे छोटे जो मिनरल्स हैं हमारी बॉडी में ज़रूरी है। इनके बगैर जो है विटामिन डी हमारी बॉडी में काम ही नहीं कर पाता। इसलिए sunlight तो ज़रूरी है ही, हमारी बॉडी में जो है प्रॉपर nutrition भी ज़रूरी है और nutrition के साथ साथ जो है ज़रूरी है कि हम अपनी फ़िज़िकल फिटनेस पे भी ध्यान रखें। अगर हम अपनी बॉडी के अंदर जो है एक प्रॉपर मूवमेंट नहीं रखेंगे, एक अलाइवनेस, एक डेली फिज़िकल एक्टिविटी को टाइम नहीं देंगे, तो भी हमारी बॉडी में चाहे कितना भी हम sunlight ले लें, हम कितने भी supplements ले लें, nutrition ले लें, तो भी हमारी बॉडी में जो है एक proper level of vitamin D maintain नहीं हो पाएगा। तो इसलिए बॉडी में बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। तो विटामिन डी के साथ अगर हम प्रॉपर nutrition लेना चाहते हैं तो जितने भी ये होल ग्रेन्स होते हैं, सीड्स होते हैं, नट्स होते हैं, ये जैसे कि पम्पकिन सीड्स हो गए या ये सनफ्लावर सीड्स हो गए और बहुत सारे जैसे फ्लैक्स सीड हो गए, ये जितने भी सीड्स होते हैं इनको कंज्यूम करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम प्रॉपर जो है अमाउंट में डेली थोड़ा-थोड़ा जो है nutrition प्रॉपर लेते रहेंगे, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स लेते रहेंगे, सीड्स लेते रहेंगे, ग्रेन्स लेते रहेंगे, तो उससे क्या है हमारा nutrition प्रॉपर रहेगा और हमारी बॉडी जो है एक बैलेंस स्टेट में रहेगी। तो ये थी कुछ चीज़ें जिससे हम जो है हमारी बॉडी में विटामिन डी का लेवल अगर हम मेंटेन करना चाहते हैं तो ये सारी चीज़ें जो है इनको देखना पड़ता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर करें ताकि सभी लोगों को अवेयरनेस मिले। ज़्यादातर 80% से ज़्यादा लोगों में विटामिन डी की डेफिशिएंसी है और ये चीज़ें जो है करने से हमें जो है हेल्प मिलेगी, तो इसे प्रमोट करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं। और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ-साथ बेल बटन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली जितने भी मेरे वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए stay blessed, be happy, take care, नमस्कारम, बाय बाय।